कोरोना वायरस संक्रमण के मामले दुनिया भर में बढ़ रहे हैं। सार्वजनिक जगहों पर लोगों के जमा होने पर रोक है, लेकिन पेट्रोल पंप खुले हैं और अब ऐसे दावे सामने आ रहे हैं जिनमें कहा जा रहा है कि पेट्रोल पंप पर वायरस कई दिनों तक मौजूद रह सकता है। यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन के वायरोलॉजिस्ट डॉक्टर जॉय ग्रोव के मुताबिक किसी धातु या प्लास्टिक से बनी सतह पर वायरस कई दिनों तक जिंदा रह सकता है। दरअसल ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन की सहायक डोमिनिक कमिंग्स पर लॉकडाउन के दौरान लंदन से दरहम की दो तरफा यात्रा करने का आरोप है और कहा जा रहा है कि उन्होंने लॉकडाउन के नियमों का उल्लंघन किया है। साथ ही ये भी सवाल उठ रहे हैं कि क्या वो इस यात्रा के दौरान किसी सर्विस स्टेशन पर रुके हैं। हालांकि डोमिनिक ने खुद पर लगे आरोपों को खारिज किया है। डॉक्टर ग्रोव का कहना है कि वो डोमिनिक के मामले में कुछ भी नहीं कह सकते क्योंकि संक्रमण का स्तर व्यक्ति दर व्यक्ति अलग होता है, लेकिन सर्विस स्टेशन जैसी जगहों पर वायरस कुछ समय तक रह सकता है, जो कि चिंता की बात है। वो कहते हैं, यदि किसी व्यक्ति के हाथों में वायरस है तो ऐसी जगहों पर वायरस के रह जाने का खतरा काफी है। यानी अगर व्यक्ति किसी धातु या प्लास्टिक से बनी चीज को छूता है तो वायरस उसके हाथों से उस चीज पर आ जाता है और वहां कई दिनों तक जिंदा रह सकता है। इससे दूसरों के लिए संक्रमित होने का खतरा बढ़ जाता है। कोरोना वायरस संक्रमण को रोकने के लिए भारत और ब्रिटेन समेत दुनिया भर के देशों में लॉकडाउन लागू किया गया है। लोगों से घरों में रहने की अपील की गई है और सार्वजनिक जगहों को पूरी तरह बंद कर दिया गया है। फिलहाल कई देशों ने अपने यहाँ लॉकडाउन में ढील दी है और कुछ देश इसकी योजना पर काम कर रहे हैं, लेकिन अधिकतर जगहों पर लोगों के बड़ी संख्या में जमा होने पर रोक है। डॉक्टर ग्रोव का कहना है कि इस महामारी के दौरान लोगों को सतर्कता बरतने की सख्त जरूरत है। वो कहते हैं कि सरकार लॉकडाउन को सफल बनाने की कोशिशें करे और बेहतर उदाहरण पेश करे। विशेषज्ञों का कहना है कि पेट्रोल पंप या दूसरी किसी सार्वजनिक जगह पर ऐसी चीजों के संपर्क में आने से बचें जिन्हें लोग छूते हैं। अगर आप ऐसी किसी चीज को छूते हैं तो खुद को सैनिटाइज जरूर करें। हाथ बिना धोए अपनी आंख, नाक या मुंह को ना छुएं। सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें या फिर साबुन से अपने हाथों को धोएं। भारत में 24 मार्च से ही लॉकडाउन लागू है। फिलहाल इसका चौथा चरण चल रहा है जो कि 31 मई तक लागू रहेगा। आगे भी इसे बढ़ाया जा सकता है क्योंकि भारत में कोरोना संक्रमण के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं और अब संक्रमण के कुल मामले एक लाख इकतीस हजार से अधिक हैं। हालांकि पेट्रोल पंप लगातार खुले हैं। सरकार ने पेट्रोल पंप को जरूरी सेवाओं की कैटेगरी में रखा है। संक्रमण से बचने के लिए पेट्रोल पंप पर बिना मास्क के आने वालों को पेट्रोल न देने का फैसला भी लिया गया है।
All India petroleum dealers association के अध्यक्ष अजय बंसल ने 19 अप्रैल को समाचार एजेंसी एएनआई से बातचीत में कहा था कि देश भर में किसी भी पेट्रोल पंप पर मास्क न पहनने वाले किसी भी व्यक्ति को पेट्रोल, डीजल नहीं दिया जाएगा।